चलिए आज का बाल विकास का पहला क्वेश्चन देखते हैं और रिक्वेस्ट करूंगा कि आज बनाते भी चलिए और समझते भी चलेंगे। क्वेश्चन बोल रहा है कि आपकी कक्षा में कुछ बच्चे हैं जो गलतियां करते हैं। इस परिस्थिति का आपके विश्लेषण के अनुसार इनमें से कौन सा कथन सर्वाधिक उपयुक्त है? आपका ऑप्शन दिया हुआ है बच्चों का बुद्धि स्तर निम्न है। दूसरा ऑप्शन आपका दिया हुआ है बच्चों ने अभी तक संकल्पनात्मक स्पष्टता प्राप्त नहीं की है तथा आपको अपनी शिक्षण विधि पर चिंतन करने की आवश्यकता है। तीसरा ऑप्शन आपका दिया हुआ है बच्चों की अध्ययन में रुचि नहीं है और वह अनुशासनहीनता उत्पन्न करना चाहते हैं। और चौथा ऑप्शन आपका दिया हुआ है बच्चों को आपकी कक्षा में प्रोन्नत नहीं करना चाहिए था। तो इसका आंसर आप लोग सोचिए कि क्या होगा, फिर समझते हैं। चलिए तो इसका सही आंसर देखते हैं। तो इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन बी। जो ऑप्शन बी क्या कर रहा था, बच्चों ने अभी तक संकल्पनात्मक स्पष्टता प्राप्त नहीं की है तथा आपको अपनी शिक्षण विधि पर चिंतन करने की आवश्यकता है। बिल्कुल, देखिए होता क्या है कि कक्षा में कुछ बच्चे हैं जो गलतियां करते हैं। इस परिस्थिति के विश्लेषण के अनुसार सर्वाधिक उपयुक्त कारण यही है कि बच्चों ने अभी तक संकल्पनात्मक स्पष्टता प्राप्त नहीं की है तथा शिक्षक को अपनी शिक्षण विधि में चिंतन करने की आवश्यकता है, क्योंकि शिक्षण प्रक्रिया में अपनाई गई शिक्षण विधि बहुत ही महत्वपूर्ण होता है और विषय वस्तु को पढ़ाने हेतु गलत शिक्षण विधि के कारण ही बच्चे जो हैं वो गलतियां करते हैं। इसलिए इसका आंसर जो है वो आपका ऑप्शन बी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आज मैंने कुछ बड़ा बड़ा क्वेश्चन को भी इसमें सेट किया है। क्वेश्चन बोल रहा है कि कक्षा परीक्षणों में अच्छा प्रदर्शन करने में एक बच्चे की असफलता हमें इस विश्वास की तरफ ले जाती है कि, आपका यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा और जवाब देने का प्रयास भी कीजिएगा। क्वेश्चन मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, कक्षा परीक्षणों में अच्छा प्रदर्शन करने में एक बच्चे की असफलता हमें इस विश्वास की तरफ ले जाता है कि, अब ऑप्शन पढ़ देता हूँ, आकलन वस्तुनिष्ठ है तथा असफलताओं को स्पष्ट रूप से पहचानने के लिए इसका प्रयोग किया जा सकता है। दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है बच्चे कुछ निश्चित क्षमताओं और कमियों के साथ पैदा होते हैं। तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है पाठ्यक्रम शिक्षण पद्धति तथा आकलन प्रक्रियाओं पर विचार करने की आवश्यकता है। और चौथा ऑप्शन आपका दिया हुआ है कुछ बच्चों को अनुत्तीर्ण होना ही है, चाहे व्यवस्था उन पर कितना भी अधिक प्रयास करे। इसका आंसर सोचिए कि क्या हो सकता है।
चलिए, तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ऑप्शन तीन, पाठ्यक्रम शिक्षण पद्धति तथा आकलन प्रक्रियाओं पर विचार करने की आवश्यकता है। बिल्कुल ध्यान दीजिएगा कि आ, कक्षा परीक्षणों में अच्छा प्रदर्शन करने में एक बच्चे की असफलता हमें इस विश्वास की तरफ ले जाता है कि पाठ्यक्रम शिक्षण पद्धति तथा आकलन प्रक्रियाओं पर विचार करने की आवश्यकता है, ताकि विषय की संकल्पना जो है वो बच्चे को सही रूप से स्पष्ट हो सके। इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन तीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, थॉर्नडाइक ने बुद्धि के कितने प्रकार बताए हैं? आपका ऑप्शन दिया हुआ है एक, दो, तीन और चौथा ऑप्शन आपका चार। तो सोचिए इसका आंसर क्या होगा। और इस प्रकार के क्वेश्चन अति महत्वपूर्ण होते हैं, इसलिए याद कर लीजिएगा। तो देखते हैं, थॉर्नडाइक ने बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं और वो तीन प्रकार आपका कौन कौन सा है? तो पहला आपका मूर्त बुद्धि, दूसरा आपका सामाजिक बुद्धि और तीसरा आपका जो है वो आपका अमूर्त बुद्धि है। चलिए फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, थॉर्नडाइक ने तीन बुद्धि के प्रकार बताए हैं। वो तीन बुद्धि के प्रकार हैं मूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि और अमूर्त बुद्धि। याद रखिएगा, सामान्यतः जो मूर्त बुद्धि होते हैं वे बच्चे गायन के क्षेत्र में ज़्यादा है सो अपने आप को रुचि रखते हैं। तो आप कह सकते हैं कि ऐसे बच्चे जो हैं गायक, इसके अलावे इंजीनियर, कारीगर, मैकेनिक इत्यादि है सो बनते हैं। और सामाजिक बुद्धि के जो बच्चे हैं, कहा जाता है कि ऐसे बच्चे जो हैं वो बिजनेसमैन होते हैं या तो फिर राजनीतिक, कूटनीतिक या इत्यादि है सो बनते हैं या सामाजिक कार्यकर्ता बनते हैं। और अंतिम आपका जो अमूर्त बुद्धि है, तो इसमें जो बच्चे हैं सामान्यतः उन्हें देखा गया है कि चित्रकार, साहित्यकार, डॉक्टर, वकील या फिर दार्शनिक क्षेत्र में वो ज़्यादा रुचि रखते हैं। तो याद रखिएगा कि थॉर्नडाइक द्वारा बुद्धि के तीन प्रकार बताए गए हैं, अमूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि और मूर्त बुद्धि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की स्थापना कब की गई? ऑप्शन दिया हुआ है आपका पाँच मई उन्नीस सौ अट्ठासी, पाँच मई उन्नीस सौ अंठानवे, दस मई उन्नीस सौ अंठानवे और चौथा ऑप्शन आपका दिया हुआ है उपरोक्त में से कोई नहीं। थोड़ा सा ऑप्शन जो है कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला है। जब सेम महीना जब दे देता है और आसपास में ईयर अगर देता है तो निश्चित रूप से कंफ्यूजन होता है। तो याद रखिएगा कि राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की स्थापना जो है आपका पाँच मई उन्नीस सौ अट्ठासी को की गई थी, जिसका उद्देश्य था कि 15 से 35 वर्ष के आयु के सभी निरक्षर व्यक्तियों को कार्यात्मक साक्षरता प्रदान करना। याद रखिएगा उम्र सीमा कितना था? 15 से 35 वर्ष। और 15 से 35 वर्ष का जितने भी आयु वर्ग के निरक्षर व्यक्ति थे उन्हें कार्यात्मक साक्षरता प्रदान करना। और इसका नारा भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा इसका नारा था हम सब का एक ही नारा, निरक्षरों को साक्षर बनाना। नारा याद रख लीजिएगा, हम सबका एक ही नारा, निरक्षरों को साक्षर बनाना। और एक और नारा था, हर घर में ज्ञान का चिराग तभी जलेगा जब हर बच्चा स्कूल चलेगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी आप याद रख लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने कबूतर पर अपना प्रयोग किया है? ऑप्शन दिया हुआ है स्किनर, पावलोव, थॉर्नडाइक, चौथा ऑप्शन आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर आप लोग सोच करके बताइए, किसने कबूतर पर अपना प्रयोग किया था। चलिए तो इसका राइट आंसर याद रखिएगा कि स्किनर ने कबूतर पर अपना प्रयोग किया था। तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार जब बालक औपचारिक परिचालन स्तर पर होता है तो परिचय देने का उपयुक्त समय है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है संख्याएं, रेखागणित, अनुपात और समानुपात और आंकड़ों का प्रबंधन। तो सोचिए जरा इसका आंसर क्या होगा, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर बतलाइए। तो याद रखिएगा, पियाजे के अनुसार आंकड़ों का प्रबंधन जो है वो औपचारिक परिचालन के स्तर पर परिचय देने का उपयुक्त समय होता है, इसीलिए इसका आंसर है आपका ऑप्शन डी, आंकड़ों का प्रबंधन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको समझिएगा अच्छे से। क्वेश्चन बोल रहा है कि इनमें से कौन से अधिगम अशक्तता वाले बच्चों की एक विशेषता है। ऑप्शन है आपका 50 से नीचे की बुद्धि लब्धि, दूसरा ऑप्शन है आपका धारा प्रवाह रूप से पढ़ने तथा शब्दों पर पलटकर जाने में कठिनाई, तीसरा ऑप्शन है आपका अन्य बच्चों को धमकाना तथा आक्रामक कार्यों में लगे रहना, और चौथा ऑप्शन आपका दिया हुआ है एक ही प्रकार की गत्यात्मक क्रिया को बार बार दोहराना। सोचिए इसका आंसर क्या हो सकता है। तो ऐसा बात नहीं है कि अगर कोई बच्चा निःशक्त है इसका मतलब कि उसका बुद्धि लब्धि जो है वो कम होगा। अगर सी ऑप्शन देखते हैं तो बोल रहा है कि अन्य बच्चों को धमकाना तथा आक्रामक कार्यों में लगे रहना, तो ऐसा नहीं है कि अपराध जो है निःशक्त बच्चे करेंगे और जो सख्त बच्चे हैं वो अपराध नहीं कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन को भी आप हटा दीजिए। और आपका चौथा ऑप्शन दिया हुआ एक ही प्रकार की गत्यात्मक क्रिया को बार बार दोहराना, तो ऐसा नहीं कि निःशक्त बच्चे कोई भी काम नहीं करेंगे और अच्छे से नहीं कर सकते हैं और एक ही काम को बार बार करते रहेंगे, तो ये भी ऑप्शन को हटा देते हैं। और यहाँ जो आपका ऑप्शन बी जो बच रहा है, तो बी क्या कर रहा है, धारा प्रवाह रूप से पढ़ने तथा शब्दों पर पलटकर जाने की, जाने में कठिनाई। तो हाँ बिल्कुल ये हो सकता है। और इसके अतिरिक्त और भी समस्याएं जो अशक्त बच्चे में आती हैं वो होता है अस्थिरता, सांवेगिक कठिनाइयाँ, मंद व अपर्याप्त शारीरिक विकास इत्यादि। तो इसका आंसर याद रखिएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, धारा प्रवाह रूप से पढ़ने तथा शब्दों पर पलट कर जाने में कठिनाइयाँ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसे याद रख लीजिएगा, इसका सीधा आंसर भी मैं बता देता हूँ। ब्रेल लिपि का विकास किया, तो याद रखिएगा ब्रेल लिपि का विकास जो है लुइस ब्रेल ने किया था, तो ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, ये बहुत बड़ा चीज नहीं था, ये भी बहुत ही इजी क्वेश्चन है, लेकिन कई बार सीटेट के एग्जाम में पूछा गया है, इसीलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही समझिएगा, लेकिन बहुत हल्का है। शिक्षा की प्रक्रिया के अंग होते हैं, ऑप्शन दिया हुआ है शिक्षक, शिक्षार्थी, पाठ्यक्रम, ये सभी। तो याद रखिएगा ये सभी हो जाएगा इसका आंसर, क्योंकि सर शिक्षा का जो प्रक्रिया होता है उसमें शिक्षक होना अनिवार्य है। शिक्षार्थी नहीं रहेंगे तो शिक्षक पढ़ाएंगे किसे, और पाठ्यक्रम नहीं रहेगा तो हम पढ़ाएंगे क्या, इसीलिए शिक्षक, शिक्षार्थी और पाठ्यक्रम जो है ये शिक्षा के अंग हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से भारत के तीन बड़े राज्य को जानते हैं। पहला स्थान आपका राजस्थान का है, जो आपका तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। वहीं दूसरे स्थान में आपका मध्य प्रदेश है, जो तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर। वहीं तीसरे स्थान में आपका महाराष्ट्र है, जो तीन लाख सात हजार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। तो ये अलग से एक क्वेश्चन था जिसे आप लोग याद रख लीजिएगा। पहले स्थान में राजस्थान, दूसरे में मध्य प्रदेश और तीसरे में आपका महाराष्ट्र है। चलिए अगला क्वेश्चन, जिला बेसिक शिक्षा समिति का गठन किया गया। आपका ऑप्शन है 1975 में, 1971 में, 1990 में और चौथा ऑप्शन आपका उन्नीस सौ तिरासी में। तो बहुत ही हल्का क्वेश्चन है इसे, लेकिन याद रख लीजिएगा कि जिला बेसिक शिक्षा समिति का गठन जो है उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में किया गया था। तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वह मानवीय योग्यता जिसके द्वारा व्यक्ति किसी नवीन रचना या विचार को प्रस्तुत करता है कहलाता है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है सृजनात्मकता, प्रत्यक्षीकरण, प्रक्षेपण और उदात्तीकरण। तो इसका सही आंसर आप लोग सोचिए क्या हो सकता है। चलिए तो इसका सही आंसर याद रखिएगा, इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन ए सृजनात्मकता। याद रखिएगा वह मानवीय योग्यता जिसके द्वारा व्यक्ति किसी नवीन रचना या विचार को प्रस्तुत करता है वो आपका सृजनात्मकता कहलाता है, अर्थात क्रिएटिविटी। इसे अंग्रेजी में क्रिएटिविटी कहते हैं। तो क्रिएटिविटी ऑप्शन ए इसका आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने का एक उद्देश्य है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है व्याकरण के सभी नियमों को कंठस्थ करना, साहित्य की गद्य एवं पद्य विधाओं की रचना, हिंदी भाषा के समग्र इतिहास के बारे में जानना, और चौथा ऑप्शन आपका दिया हुआ है भाषा की नियम व प्रकृति की पहचान और उसका विश्लेषण करना। तो इसका आंसर आप लोग सोचिए कि क्या हो सकता है।
सर 150 मार्क्स का आपका एग्जाम होना है। आप मान करके चलिए मैं एक एवरेज चल रहा हूँ, किसी भी कैटेगरी का हूँ, अगर आप 60 नंबर ले आते हैं तो आपका सिलेक्शन श्योर है, गारंटी है कि आपका हो जाएगा। चलिए तो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन डी, भाषा की नियम व प्रकृति की पहचान और उसका विश्लेषण करना। याद रखिएगा, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने का एक उद्देश्य भाषा की नियमबद्ध प्रकृति की पहचान और उसका विश्लेषण करना सिखाया जाता है, क्योंकि जब तक आप नियमबद्ध प्रकृति की पहचान और उसका विश्लेषण करने की जानकारी नहीं रखेंगे तब तक विद्यार्थी जो है वो आगे पढ़ाई करने में असक्षम रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। मानवीय प्रबंधक के घटक हैं। आपका ऑप्शन दिया हुआ है विद्यालय भवन, पुस्तकालय, फर्नीचर, शिक्षक, छात्र छात्राएं और समुदाय। इसका जवाब दीजिए। बहुत ही हल्का क्वेश्चन है, अगर इसका आंसर नहीं दे पाइएगा तो फिर एग्जाम देने के लिए जाने की भी जरूरत नहीं है। चलिए तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, शिक्षक, छात्र छात्राएं और समुदाय। याद रखिएगा कि मानवीय प्रबंधक के घटक जो हैं इसमें आपका शिक्षक, छात्र छात्राएं और समुदाय तीनों आ जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि शारीरिक रूप से असक्षम बच्चों को सामान्यतः होता है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिसस्मिथिया और चौथा ऑप्शन आपका दिया हुआ है डिसकैलकुलिया। तो इसका आंसर को सोचिए कि क्या हो सकता है। चलिए इसका राइट आंसर देखते हैं। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी, डिसग्राफिया। याद रखिएगा, शारीरिक रूप से असक्षम बच्चों को सामान्यतः डिसग्राफिया होता है, अर्थात ऑप्शन आपका बी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका ध्यान से पढ़िएगा और आंसर इसका दीजिएगा। डोमिनो सर्वाधिक उपयोगी है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है इतिहास शिक्षण से, गणित शिक्षण से, कला शिक्षण से और चौथा ऑप्शन आपका भाषा शिक्षण से। तो याद रखिएगा डोमिनोज जो है आपका गणित शिक्षण से है, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, गणित शिक्षण से। याद रखिएगा डोमिनोज सर्वाधिक उपयोगी है। क्वेश्चन क्या था आपका? डोमिनोज सर्वाधिक उपयोगी है, तो याद रखेंगे गणित शिक्षण से, ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसमें देखिएगा दो क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन बोल रहा है कि वाटसन ने कौन से संवेग बताए हैं। ऑप्शन दिया हुआ है आपका भय, क्रोध, प्यार, ये सभी। तो इसका आंसर क्या होगा? जनरली मैंने पहले भी बताया था कि अगर ऑप्शन देता है कि सभी का, तो हम सभी के साथ ही जाने का प्रयास करेंगे। तो बिल्कुल सही, इसका आंसर हो जाएगा ये सभी। तो कभी जब ये भी क्वेश्चन दे देता है कि वाटसन ने कितने संवेग बताए हैं, अगर ये क्वेश्चन देता है और ऑप्शन दे दिया एक दो तीन चार जो भी रहे, तो याद रखिएगा वाटसन ने तीन संवेग बताए थे। और ये तीन संवेग कौन कौन सा है? तो आपका तीन संवेग है भय, क्रोध और प्यार, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ये सभी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन कर रहा है कि मानवीय प्रबंधक के कितने घटक होते हैं। आपका ऑप्शन दिया हुआ है दो, तीन, चार और चौथा ऑप्शन आपका सात। तो इसका आंसर याद रखिएगा कि मानवीय घटक जो होते हैं उसके तीन घटक हैं और ये तीन घटक होते हैं आपका ऑपरेटिव, प्रबंधकीय और तीसरा आपका सलाहकार होता है। तो याद रखिएगा मानवीय प्रबंधक के कितने घटक होते हैं, तो तीन होते हैं। कौन-कौन होते हैं, तो ऑपरेटिव, प्रबंधकीय और सलाहकार, ये आपके तीन घटक हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। सुकराती विधि कहते हैं। आपका ऑप्शन दिया हुआ है कहानी विधि को, व्याख्या विधि को, प्रश्नोत्तरी विधि को और चौथा ऑप्शन आपका विश्लेषण विधि को। तो याद रखिएगा बहुत ज़्यादा इसमें सोचने की जरूरत नहीं है। सुकराती विधि जो है वो प्रश्नोत्तर विधि को कहा जाता है। तो अगर आपका क्वेश्चन देता है सुकराती विधि किसे कहते हैं, तो प्रश्नोत्तर विधि को, या प्रश्नोत्तर विधि का दूसरा नाम क्या है, तो सुकराती विधि है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदर्शवादी किसको महत्व देते हैं। आपका ऑप्शन दिया हुआ है जड़ प्रकृति की अपेक्षा मनुष्य को, दूसरा ऑप्शन आपका दिया हुआ है भौतिक से अधिक आध्यात्मिक जगत को, तीसरा ऑप्शन है वस्तु की अपेक्षा विचार को, और चौथा ऑप्शन आपका दिया हुआ है उपरोक्त सभी को। तो इसका आंसर सोचिए कि क्या होगा। अगर उपरोक्त सभी कर देंगे तो आंसर आपका गलत हो जाएगा। तो याद रखिएगा आदर्शवादी जो है वो आपका जड़ प्रकृति की अपेक्षा मनुष्य को अधिक महत्व देता है, अर्थात इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, जड़ प्रकृति की अपेक्षा मनुष्य को। रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही अगर आपको अच्छा लगता है तो दूसरों को भी शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। चलिए आज का अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन कर रहा है कि किसका कथन है व्यक्ति के व्यवहार का समूचा सार ही उसका व्यक्तित्व है। आपका ऑप्शन दिया हुआ है वुडवर्थ, फ्राइड, मार्टन और चौथा ऑप्शन आपका दिया हुआ है युंग। आंसर बताइए क्या होगा, सोचिए। इस तरह के क्वेश्चन अमूमन जो हैं बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं और परीक्षा में अक्सर है सो पूछे जाते हैं। तो याद रखिएगा व्यक्ति के व्यवहार का समूचा सार ही उसका व्यक्तित्व है, यह कथन वुडवर्थ का है, अर्थात इसका ऑप्शन हो जाएगा आंसर ए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, नमस्कार।